नमस्कार दोस्तों, इनकी एज 29 इयर्स है और इनका पहला सवाल है, मेरी शादी कब होगी? क्योंकि इनकी मॉम परेशान है इनकी शादी के लिए। और ये जनरली भारत, पाकिस्तान, नेपाल, बांग्लादेश, यहाँ पर माँ लोगों को शादी की बहुत ज़्यादा चिंता रहती है। तो जायज़ है, आप अपनी माँ को कह दीजिए इकतीस के आसपास धूमधाम से आपके जीवन में शादी होगी। वो लाइन मैं जीवन रेखा पर आपको दिखा भी दूंगा। इनका लॉन्ग टर्म स्टॉक मार्केट में इन्वेस्टमेंट करने की इच्छा है और बिजनेस भी ये स्टार्ट करना चाह रहे। अब ये सारी चीज़ें मैं धन रेखा पर आऊँगा तो बहुत स्पष्टता से आपको मैं बताऊंगा। Study research, I want to join PhD in finance economics, क्या सही रहेगा? एक्चुअल में किसी को हम ये नहीं बता सकते कि डॉक्टर बनना अच्छा रहेगा या आपका पीएचडी करना अच्छा रहेगा या इंजीनियरिंग करना अच्छा रहेगा। जीवन में जो जो रुकावटें रहेगी और जो जो सामने दिखेगा उस समय हमारे जीवन में बाधाएं आती है और उसी समय हमारे जीवन में हमें अच्छी सफलता भी प्राप्त होती है। तो रुकावटें और सफलता मिली तो क्यों मिली, उसके सारे मापदंड आपके हाथ में रहते हैं। तो आप किसी को ये मत पूछिए कि मैं ये पीएचडी करूँ, इसकी करूँ, ये अच्छा रहेगा या ये बिजनेस करूँ वो अच्छा रहेगा। हाँ, रुकावटें रहेगी वो आराम से मैं शो कर दूंगा आपके, और जो जो सफलता की लाइनें होगी वो भी शो करूंगा आपको। तो वो हिसाब से, और जीवन कभी किसी के सोचने से चलता ही नहीं। जीवन की रफ्तार हमारी लिखी हुई है और उसी के अनुसार हमारा जीवन चलते रहता है। जब किसी व्यक्ति के हाथ में ये दो उंगलियां ऊपर की तरफ हो तो ऐसे लोगों में समझ शक्ति का अभाव रहता है, यानी समय पर जो समझ में आना चाहिए वो ये लोग समझ नहीं पाते और उसके बाद समय निकलने के बाद पछतावा होता है, मैंने ये वस्तु की होती तो ज़्यादा अच्छा होता। और ये जीवन भर का प्रॉब्लम है। हाथ एकदम स्क्वायरिश है तो व्यक्ति मेहनती होगा और मेहनती कर मेहनत करके अपने जीवन को सक्सेसफुल बनाएंगे। फर्स्ट फैलेंज काफ़ी अच्छा है तो कार्य के प्रति जीत होगी। सेकंड फैलेंज भी अच्छा है तो लॉजिक के साथ, तथ्यों के साथ अपनी बात रख पाएंगे और जहाँ चुप रहना वहाँ चुप भी रह पाएंगे। और थोड़ा सा मांसल कम है तो कहीं ना कहीं कॉम्प्रोमाइजिंग नेचर भी होता है। उंगलियां छोटी है तो हाथ के नीचे काम करने वालों की संख्या ज़्यादा रहेगी और फास्ट निर्णय लेने वाले लोग होते हैं ये लोग। और सूर्य की उंगली भी बड़ी है, ये भी व्यक्ति को हिम्मती स्वभाव देती है, प्लस जीवन का आनंद लेने वाले लोग भी होते हैं।
जेब में पचास हज़ार और पचास लाख की रिस्क लेनी हो तो ऐसे लोग ले सकते हैं। ये उंगली फर्स्ट फैलेंज तक थोड़ी सी छोटी रह रही है। तो व्यक्ति डॉक्यूमेंटेशन, फाइलिंग, चीज़ों को संभाल कर रखना, याद शक्ति, मनी मैनेजमेंट और अकाउंट, ये सारी चीज़ों में थोड़े से तो कमज़ोर रहेंगे ये। अब इनके इंक लगे हुए पाम पर चलते हम। जब किसी व्यक्ति की, मैंने एक आध फोटोग्राफ में, क्योंकि इनको शादी से रिलेटेड ही प्रश्न है तो उसको पहले थोड़ा अच्छी तरह से हम देख लेते हैं। ये शादी की लाइन निर्दोष रूप से ऐसे घुमाव ले रही है। जब छोटी सी हल्की सी नीचे झुकती है तो ऐसे लोगों को जो जीवन साथी मिलता है वो अट्रैक्टिव मिलता है। अब वापस इंक वाले पाम पर चलते हैं। यानी आपको पत्नी काफ़ी सुंदर मिलेगी, पारिवारिक और सांसारिक सुख भी आपको काफ़ी अच्छा लिखा हुआ है आपके हाथ में। बुध पर्वत पर एक लाइन, दो लाइन, तीन लाइन, जब इतनी, और एक छोटी सी फिश भी है यहाँ पर। ये व्यक्ति को बिजनेस सेंस को बहुत ज़्यादा अच्छा देती है। इसका पैसे से लेना देना नहीं है, एक छोटी सी मामूली सी फिश साइन है। बिजनेस की समझ भरपूर रहती है ऐसे लोगों में, और इनके ज़्यादातर सवाल बिजनेस से रिलेटेड ही है। इनको लॉटरी भी लगी हुई है, बड़ी बड़ी पैंतीस पैंतीस हज़ार डॉलर की लॉटरी अभी लगी है, पर ऐसा कोई भी चिन्ह इनके अंदर शो नहीं हुआ है कि हम या हमें देखने ही नहीं आता कि व्यक्ति को लॉटरी क्यों लगती है। पर इन्होंने जानकारी दी है कि इनको लॉटरी भी लगी है। जब ये लाइनें होती है तो ये बिजनेस सेंस भी देती है, व्यक्ति को सुंदरता भी देती है, दो चार भाषाओं के जानकार भी होते हैं ऐसे लोग। इनके हाथ में एक छोटी सी यश वाली साइन भी है, यानी इनको फेम भी मिलेगा, पर छोटी है पर अच्छी है, तो फेम तो मिलेगा इनको। अब इनके सन माउंट पर भी शुभ साइन है, दो से तीन शुभ साइनें हैं। एक तो यहाँ पर ही है, ये इस जगह पर एक, एक यहाँ पर है, दो, और एक यहाँ पर भी है जो इस इतनी स्पष्टता से नहीं आई है, पर ये है ज़रूर। और एक इस जगह पर भी है, ये यहाँ पर। तो तीन से चार छोटी छोटी साइनें ज़रूर है इनके हाथ में, जिसकी वजह से ये पैसा तो कमाएँगे। और ये काफ़ी अच्छी है साइन, जो हो सकता है आप स्क्रीनशॉट लो तो आपको दिखे। तो पैसा तो इनके जीवन में आएगा, पर ये सोचेंगे कि मैं बहुत बड़ा मल्टी मिलियनर बनूँगा, ऐसी स्थिति नहीं है। हाँ, पर अच्छा खासा पैसा कमाते रहेंगे। अब वापस इंक लगे हुए पाम पर चलते हैं। यहाँ विद्या रेखा भी है, तो व्यक्ति को बेसिक नॉलेज अच्छा खासा होता है और बेसिक नॉलेज के कारण व्यक्ति अपने जीवन में उन्नति भी करता है। ये देखिए, जो मैं दिखा रहा था वो इस फोटोग्राफ में काफ़ी स्पष्टता से आ रही है। और लोग पूछ पूछ कर काम करते हैं और जैसे जैसे उम्र आगे बढ़ेगी ज़्यादा लोग पूछ पूछ कर काम करेंगे। शनि पर्वत एकदम फ्लैट है तो आलस क्या होता है व्यक्ति को पता ही नहीं होता, इतने एक्टिव रहते ये लोग। और सारी लाइनें सूर्य पर्वत की ओर ही देख रही है, तो ये लगभग विदेश से ही धन प्राप्त करते रहेंगे और ये ऑलरेडी डेवलप कंट्री में रह रहे हैं और बुढ़ापे तक इनकम जीवन में आती रहेगी। और एक लाइन जुपिटर की ओर भी जा रही है। ये व्यक्ति को चार बेनिफिट दिलाती है। पॉलिटिकल लाभ, सरकारी लाभ, जो इनके माता-पिता पॉलिटिकल व्यक्ति भी है, और लगभग सरकारी लाभ भी इनके जीवन में है। जो भी कार्य करेंगे बड़े स्तर का करेंगे, और ससुराल पैसे वाला या शादी के बाद ससुराल पैसे वाला, तो चारों लाभ इनको प्राप्त हो सकते हैं, या किसी को तीन प्राप्त होते, किसी को दो और किसी को एक। जुपिटर माउंट अच्छा है तो पारिवारिक और सांसारिक सुख इनको अच्छा खासा मिलेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। और खड़ी लाइन है, कंटिन्यू है, तो ये व्यक्ति को टिकाए रखती है और कंटिन्यू प्रोग्रेस की ओर इशारा जाता है। प्लस हॉरिजॉन्टल लाइनें भी है, ये इनको धार्मिक भी बनाएगी ये लाइन, और मल्टीपल इनकम भी जीवन में देगी। पामिस्ट्री एस्ट्रोलॉजी में ध्यान जाएगा, मल्टीपल इनकम, तीसरी सेवा भावी और धार्मिकता, ये चार वस्तुएँ इन लाइनों से मिलती है। अंदरूनी मंगल भी काफ़ी अच्छा है तो शारीरिक ऊर्जा ऐसे लोगों में काफ़ी अच्छी पाई जाती है। बाहरी मंगल भी कोई प्रॉब्लम वाला नहीं है, ये भी है तो जब किसी से मिलेंगे तो हिम्मत से मिलेंगे। अब इनकी जीवन रेखा ही देखिए, कंप्लीट आपको चंद्र पर्वत की ओर जा रही है और इधर फोर्क भी बन रहा है, तो ऐसे लोगों को यात्राएँ भी भरपूर करनी पड़ती है। और इस तरह से जब जीवन रेखा चली गई चंद्र पर और ये ऑलरेडी पहुंच भी गए और इनकी फेट लाइन भी सूर्य पर्वत की ओर जा रही है, तो ऐसे लोग विदेश में ही जीवन भर रहते हैं। बाकी चंद्र पर्वत अच्छा है, व्यक्ति को पानी अच्छा लगता है, दूध से बनी वस्तुएं अच्छी लगती है, अच्छे परचेसर होते हैं, वैल्यू फॉर मनी परचेस करने वाले होते हैं, निर्णय शक्ति अच्छी होती है और नई नई चीज़ें करने का शौक होता है। इन्होंने रिसर्च के बारे में भी पूछा। अब रिसर्च करने वाले व्यक्तियों को अगर जेन्युइन रिसर्चर है तो एक तो ट्रायंगल होता है जो इनके हाथ में नहीं दिखा, और बुध पर्वत पर कहीं ना कहीं स्टार होता है। तो ये वस्तु है तो यहाँ पर मुझे दिखी नहीं है, पर इस तरह की साइन वाले व्यक्ति, जरूरी नहीं होता कि हर व्यक्ति रिसर्च करता है, एड ऑन भी होता है, तो एड ऑन कर सकते ये कोई वस्तु को। अब शुक्र पर्वत पर चलते हैं। शुक्र पर्वत में कोई कमी नहीं, ये सारी प्रॉपर्टियां दिलाएगी ये स्क्वायर। और शुक्र पर्वत भी अच्छा है तो व्यक्ति अच्छे कपड़े पहनता है, अच्छी तरह रहता है, शौकीन रहता है, शौक पूरा भी करता है और खुद का प्रेजेंटेशन काफ़ी अच्छा रखते हैं। अब इनकी हृदय रेखा को देखें तो कंप्लीट यहाँ से चल रही है और ये शनि पर्वत का क्षेत्र। जब शनि पर्वत से हृदय रेखा निकलती है तो सुबह उठते ही पैसा कैसे कमाना वो इनके दिमाग में होता है। दूसरी चीज़ कामुक भावना, और तीसरी चीज़ कभी-कभी फिजिकल बनते यानी हाथ पैर उठाते, ये माइनस पॉइंट इनमें रहता है। और एक दो लाइनें नीचे की तरफ जा रही है तो ऐसे लोग सेवाभावी स्वभाव के होते हैं, मित्रों को सगे सगबंधियों को पैसा देंगे और वो पैसा वापस नहीं आएगा। और ये लाइनें माँ बाप की सेवा करने वालों के हाथ में रहती है। अब इनकी माइंड लाइन, जब किसी व्यक्ति के हाथ में इतना बड़ा गैप हो तो व्यक्ति बहुत ज़्यादा जिद्दी होता है, किसी के कंट्रोल में काम करना पसंद ही नहीं आता। पर परिवार को जब जरूरत पड़ी तो सबसे पहले ये लोग खड़े रहते हैं और जैसे ज़रूरत पूरी हुई वहाँ से निकल जाएंगे।
और इतनी डीप से अगर निकलती हो जुपिटर से तो बहुत ज़्यादा एम्बिशियस होते हैं ये लोग और अपनी उस महत्वाकांक्षा को पूरी भी करते हैं। और ये माइंड लाइन सीधी चलकर यहाँ तक चल रही है और ये लाइन पैरेलल है यहाँ पर, ये इनको नींद से रिलेटेड इशू देगी। तो माइंड लाइन काफ़ी अच्छी है, बुद्धि प्रतिभा भरपूर रहेगी, माइंड लाइन में कोई प्रॉब्लम है नहीं, थोड़ी सी डार्क है पर इतनी चल जाती है। अब इनका जो मेन प्रश्न था वो यहाँ पर है। ये ये लाइन इनकी शादी कराएगी और ये धाम धूम से शादी होगी इनके जीवन में। ये थर्टी वन के आसपास plus minus one year, thirty one के आसपास धूमधाम से इनके जीवन में सहनाई बजेगी। और उसके पहले भी एक कोई ना कोई रुकावट आई होगी इनके जीवन में। ये लगभग पाँच या छः साल पहले, चार पाँच साल पहले रुकावट आई होगी इस राहु रेखा के कारण। उसके बाद ये यात्रा रेखा है, यहाँ पर कोई ना कोई यात्रा भी करेंगे ये बत्तीस के आसपास। फिर थर्टी सेवन में एक रेखा काट रही है, एक फोर्टी वन में काट रही है, एक फोर्टी थ्री में काट रही है। ये राहु रेखा है, कोई ना कोई नुकसान देती है हमें। फिर फोर्टी सेवन में एक ऑफशूट है और फोर्टी नाइन में एक राहु रेखा है। उसके बाद कोई राहु रेखा इनके हाथ में है ही नहीं, केवल एक ऑफशूट है और वो भी दस साल के बाद, यानी फिफ्टी नाइन के आसपास एक ऑफशूट है और एक ऑफशूट उसके चार पाँच साल के बाद। और कहीं पर भी उसके बाद कोई राहु रेखा इनके हाथ में शो नहीं हो रही है। एक आभास हो रहा है कि ये है राहु रेखा, अगर ये हो भी गई तो बहुत छोटी है, छः साल के बाद, यानी फोर्टी नाइन और छः फिफ्टी फाइव के आसपास। ये जब राहु रेखा आएगी उस समय कोई ना कोई आर्थिक नुकसान जाएगा और जो फेट लाइन पर कट है उस समय भी व्यक्ति को आर्थिक नुकसान जाता है, जो इनको गया हुआ भी है। अब आपकी फेट लाइन पर आता हूं मैं। फेट लाइन पर देखिए, ये जो कट है ये, अब ये लाइन यहाँ से निकली तो एक ही लाइन एक बिजनेस में हमें उम्र लगभग छब्बीस सत्ताईस के आसपास इनको कोई ना कोई नुकसान दी होगी इस लाइन ने। यहाँ पर 28 के आसपास नुकसान दी होगी और ये लाइन 29 के आसपास नुकसान देती है, यानी एक ही लाइन अलग-अलग इनकम के स्रोतों को नुकसान देती है। फिर उसके बाद यहाँ पर भी कट लाइन है, ये भी सेम 29 31 के आसपास नुकसान देगी और इस लाइन पर 35 के आसपास नुकसान देगी। पर ऐसे कोई बड़े नुकसान नहीं है। एक छोटी लाइन इस बिजनेस में नुकसान देगी, ये 32 के आसपास।
एक कट जा रहा है एज थर्टी एट के आसपास, ये भी कोई ना कोई नुकसान देगा। और फोर्टी के आसपास एक ऑफशूट है धन रेखा से, यहाँ पर कोई ना कोई अच्छी प्रोग्रेस भी मिलेगी इनको। फिर एक छोटा सा कट फोर्टी टू के आसपास है, बाकी ऐसे मेजर कट कहीं पर भी नहीं है, तो ज़्यादा चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। अब जो धन रेखा है उस पर हम आते हैं। ये एक धन रेखा एज थर्टी सिक्स तक काफ़ी अच्छी है। बाकी की जो धन रेखा है वो थोड़ी सी दमदार नहीं है, पर ये जिस कंट्री में रहते हैं वहाँ पर नो डाउट एक्सपेंस रहेगा, पर हमें भारत, पाकिस्तान और आसपास के जो देश होते हैं उसमें जिस तरह की तकलीफ होती है, नेपाल है, वैसी तकलीफ हमें जिस देश में ये रह रहे वहाँ पर इस तरह की धन रेखा में इतना ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आता। तो ये एक एडवांटेज है। तो दो लाइनों में ये प्रॉब्लम, पर एक लाइन काफ़ी अच्छी है, ये इनको काफ़ी थर्टी सिक्स तक काफ़ी अच्छा अर्निंग देगी। पर इस पर भी जो दूसरी लाइनों पर भी कट है तो अलग-अलग समय में कोई ना कोई नुकसान भी जाते रहेगा इनको, ये भी एक सच्चाई है। फिर उसके बाद थर्टी सिक्स के बाद ऐसी कोई मजबूत धन रेखा नहीं है, पर फिर भी मैं कहता हूं इसका मैं उपाय भी दे दूंगा। और जब इस तरह की धन रेखा जिस देश में रह रहे वहां पे फिर भी ऐसे लोग पैसा कमाते, ये भी खासियत रहती है। तो टेंस लेने की जरूरत है, मैं छोटा सा उपाय दे दूंगा आपको, तो कहीं ना कहीं आपको रिलैक्स ज़्यादा होता हुआ दिखेगा। पर थर्टी सिक्स तक काफ़ी अच्छी है, थर्टी सिक्स के बाद थोड़ी सी कमज़ोर हो रही है। पर फिर भी मैं कहूँगा कि आप जिस देश में हो वहाँ पर इस तरह की धन रेखा का बहुत ज़्यादा माइनस पॉइंट तो नहीं मिलेगा आपको। बाकी मेजर कट जो जो थे वो मैंने बता दिए, और बीच बीच में कहीं ना कहीं कट लगेंगे। आप जिस तरह की मानसिकता वाले हो उसमें कहीं ना कहीं आपको नुकसान छोटे मोटे होते रहेंगे, तो आप एक्सेप्ट करके चलना। और मल्टीपल इनकम ऑलवेज रहेगी आपके पास, थर्टी सिक्स तक ज़्यादा रहेगी और उसके बाद भी रहेगी, ऐसा कुछ नहीं है। मल्टीपल इनकम के स्रोत आपके जीवन में बने रहेंगे। और ये धन रेखा आपको अच्छा धन देगी। ये एज फोर्टी एट से लेकर फिफ्टी सिक्स तक, और उसके बाद भी बहुत सारी अच्छी धन रेखाएं हैं। तो ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है, मैं उपाय दे दूंगा, बाकी प्रोग्रेस होता रहेगा आपके जीवन में। तो आशा रखता हूँ आपके सभी प्रश्नों के जवाब आपको मिल गए होंगे, और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।